नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का आपके अपने चैनल लर्निंग एंपायर पर मेरे यानि अनु के साथ और हम लोग बात कर रहे हैं इंडियन नेशनल मुव्मेंट की यानि के नेशनलिजम इन इंडिया की दोस्तों इस सेशन के दो पार्ट उल्रेडी मैं अपने चैनल पर अप्लोड कर चुकी हूँ यदि आपने नहीं देखे हैं तो वहां पर जाकर आप देख सकते हैं यह इसका थर्ड और लास्ट होगा सो विदाउट अनी फॉर्द डिले लेट स्टार्ट सो दोस्तों अभी तक हम ने देखा था कि गांधी जी ने इर्वीन के सामने दांडी पहुचते हैं और वहां पर जाकर वह क्या करते हैं वह समुत्र के पानी से नमक साबूत्र के पानी को उबालकर नमक बनाना शुरू कर देते हैं और जब वह ऐसा करते हैं तो इसका मतलब है कि उन्होंने नमक कानून का उलंगन किया है कानून को तोड़ा है जैसे ह किसीविल टिसोबिडिय समdar जो है पूरी इंडिया में शुरू हो जाता है तो बात करते हैं दोस्तोच सिविल डिसोबिडियंस पे मोइटो नॉन अगांप उपसूर्परेशनल के निन आईए आप लेकिन कानून का जो पालन है वो आपको करना पड़ेगा अंग्रेजी कानून को मानना आपकी बाध्यता होगी तो ये नोन कोपरेशन मूवमेंट में था लेकिन जब सिविल डिस ओबिडियन्स मूवमेंट आया है दोस्तों तो गांधी जी ने क्या कहा गांधी मुवमेंट में दोस्तो कानून को मानना होता था कानून का पालन करना होता था लेकिन civil disobedience मुवमेंट में कानून का पालन नहीं करना होता था यही एक main important बात थी तो जैसे कि यह लिखा हुआ है not only to refuse cooperation with the British but also to break colonial law तो colonial laws को तोड़ना civil disobedience मुवमेंट की एक विशेश्टा थी इसका result के आरा दोस्तों की हजारों की संख्या में पूरे देश में लोगों ने salt लोगों को तोड़ा और जान बूच कर government salt factory के सामने वो लोग जो है एकठा होके salt बनाने लगे क्यों जलाना था भाई दूसरा जैसे जैसे ये movement spread हुआ तो क्या हुआ कि foreign clothes अंग्रेजी जो कपड़ा था उसको boycott किया जाने लगा और liquor shops की picketing की जाने लगी entry block की जाने लगी peasants ने क्या किया refuse कर दिया कि हम चोकिदारी taxes नहीं देंगे आपको हम revenue नहीं देंगे आपको village के officials जो थे उन्होंने resign कर दिया एक तरह से दोस्तों ये था कि boycott movement भी साथ साथ चल रहा था अब dribbles के अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने भी कानुन तोड़ा forest लोग को तोड़ना शुरू कर दिया और इस लोग के एक नहीं तरीके की क्रांती की और बढ़ चुका था इंडिया तो जब इतना होने लगा तो अंग्रेजी कानुनों को एक के बाद एक तोड़ने तोड़ा जाने लगा तो अंग्रेज टूप होने वाले नहीं थे बदले में उन्होंने भी हाथ पैर मारने शुरू कर दिये अब वो हाथ पैर कैसे मारे अब आप यह देखिए कि अंग्रेजों ने civil disobedience movement के खिलाफ हाथ पैर मारने के लिए Congress leaders को एक के बाद एक arrest करना शुरू कर दिया तो इसी के बीच में दोस्तो अपरेल 1930 में Congress के एक बहुत eminent नेता थे अब्दुल गफार खान तो उनको गिरफतार कर लिया गया जब अब्दुल गफार खान को गिरफतार कर लिया तो भीड और भी जादा भड़क गई जब और भी जादा भीड भड़क गई तो क्या हुआ कि पुलिस भी गोलियां चनालें लगी और भीड को जो है तितर बितर करने के लिए अंदर दुन्द फाइरिंग में लोगों को मारने लगी लेकिन लोग पीछे नहीं हटे जब अबदुलगफार खान जी की अरेस्ट होने के बाद लोग इतना एंगरी हो गए थी तो आप सोच सकते हैं कि महत्मा गांधी जी जब अरेस्ट हुए थे तो लोगों की गुसे की क्या सीमा रही होगी जैसे ही महत्मा गांधी के अरेस्ट की खबर फैलती है पूरे इंडिया में ब्रिटिश के जो भी स्ट्रक्चर से चाहे वो पूली स्टेशन हो चाहे होस्पिटल हो चाहे पेट्रोल पंप हो चाहे कुछ भी हो हर चीज में आग लगाना शुरू कर दिया लोगों ने तो violent देखिए non-violence चाहते थे मातमा गांदी वालेंस चाहते ही नहीं थे लेकिन हर movement में violence होता जा रहा था जब government ने लोगों को ये आग लगाने से मना करने के लिए response किया तो बदले में एक लाख लोगों की गिरफतारी हुई महत्मा गांदी इन सबसे दोबारा बहुत ज़्यादा परिशान हो गए और फाइनली उन्होंने एक बार फिर से अनाउंस कर दिया कि Civil Disobedience Movement Part 1 को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ इसका क्या असर पड़ा दोस्तों लोगों को लगा कि जैसे ही हमारी उम्मीदे पूरी होने वाले थी जैसे ही अंग्रेजों को हम धूल चटाने वाले थे बिल्कुल इतने करीब आने के बार महत्मा गांदी जी ने यह मुवमेंट वापस ले लिया और हमारे अभी तक के स्ट दिरे धिरे करके लोगों का भरोसा उठता जा रहा था यह सब होता जा रहा था फिर अंग्रेजों ने कूट नितिक चाल चली उन्होंने की गांदी जी के साथ 1931 में गांधी इर्विन समझोता के रूप में एक नया पासाफे का और यह कब हुआ गांधी इर्विन पैक्ट कब हुआ 1931 में याद रखेगा कब हुआ 1931 में तो इस पैक्ट के अकोर्डिंग क्या था दोस्तों कि जो सरकार थी जो अंग्रेज थे वो मान गए थे कि गांधी जी आप हां नहीं सोरी दुबारा से शुरू करते हैं गांधी इर्विन पैक्ट हुआ था 1931 में तो गांधी राउंटेबल कॉन्फरेंस में बताएंगे तो गांधी जी ने बोल दिया कि ठीक है मैं इससा लूँगा राउंटेबल कॉन्फरेंस में उन्होंने कहा कि आप दिसंबर 1931 में करवाएंगे मैं इससा लूँगा राउंटेबल कॉन्फरेंस में लेकिन मेरी एक शर्त है तो क्या रखी उन्होंने कि जितने भी political prisoners हैं आप उनको रिहा करेंगी तो अंग्रेज जोते वो मान गए कि ठीक है हम आपके political prisoners को रिहा कर देंगे लेकिन बदले में आपको roundtable conference जो लंदन में होने वाली है उसमें हिस्सा लेना पड़ीगा तो गांधी जी मान गए उन्होंने roundtable conference में हिस्सा लिया दिसंबर 1931 में याद रखिये गया कि यह दूसरी roundtable conference थी पहली वाली जो थी उसको Congress ने boycott किया था ठीक है तो पहली वाली को boycott किया और यह दूसरी roundtable conference में गांधी जी ने हिस्सा लिया इस conference में कि अब्दुलगफार खान जी को और जवाहर लाल नहरू जी को तो अभी भी जेल में ही बंद किया हुआ है जबकि समझोता यह हुआ था कि political prisoners को तो रिया किया जाएगा तो अंग्रेजों ने अपनी बात का मान नहीं रखा दूसरी बात कि जो इंडिया की सबसे बड़ी party थी Congress उसको अंग्रेजों ने illegal declare कर दिया तो गांधी जी समझ गए कि यह तो अंग्रेजों की कूट नीतिक चाल थी धूर्त अंग्रेज चलाक अंग्रेज और गुसे में गांधी जी ने क्या किया कि civil disobedience movement पार्ट टू लॉंच कर दिया कब लॉंच किया 1932 में तो जैसे ही गांधी जी ने यह movement शुरू किया वैसे ही एक साल से थोड़े से ज्यादा समय में 1934 तक यह जो movement था momentum होने लगा अब जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों कि civil disobedience movement पार्ट बन को जब गांधी जी ने वापस लिया पार्ट बन को जब गांधी जी ने वापस लिया तो लोग थोड़ा परिशान हो गए निराश हो गए थे कि क्यूं गांधी जी ने ऐसा क्यूं किया जब हम ओल्मोस्ट देर थे अपनी उमीदों को पूरा करने के वैसे ही गांधी ज कि दो बारह से जब यह movement शुरू हुआ तो अलग अलग कम्यूनिटी अलग-अलग क्लास के लोगों ने इस movement को कैसे देखा और इस movement के लिए किस तरीके से फ्रतिक्रिया दी तो let's see इस movement में हम देखेंगे दोस्तों की कुछ classes को देखेंगे जैसे rich peasants को देखेंगे फिर हम poor peasants को देखेंगे इसके साथ हम business class लोगों को देखेंगे industrial workers को देखेंगे और last में हम देखेंगे women's को तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ दोस्तों rich peasants की तो जब civil disobedience movement part 1 आया था तो ये लोग बहुत ज़्यादा actively इन्हों ने participate किया था अब आपको पता है दोस्तों की इंडिया में जो था भुकमरी आ गई थी crops खराब हो गई थी और ये जो rich peasants थे भारी मातर में crops उगाते थे तो जब क्योंकि crops खराब हो गई थी तो उस समय में इनको बहुत ज़्यादा भारी नुकसान हुआ था अब इनको बहुत प्रिटिश पॉलिसीज ने इतने भारी नुकसान के बाब जूद भी revenue में कोई रियायत नहीं थी तो revenue हाई रहा लेकिन payment और पैसे तो आए नहीं लोगों के पास तो economic recession भी आया तो इन सभी reasons की वज़ा से जो rich peasants थे वह unable थे वह समर्थ नहीं थे कि वह revenue डिमांड को पूरा कर सके उन्होंने demand की rich peasants चाते थे कि revenue में थोड़ी कमी की जाए ताकि हम आपका revenue भर सके लेकिन अंग्रेज उन्हें ऐसा नहीं किया तो क्या होता है कि civil disobedience one में जो है ये rich peasants जो है बढ़ चड़के इससा लेते हैं उनको लगता है कि revenue demand कम हो जाएगी और हम हमें बहुत ज़ की deeply disappoint हो गए थे rich peasants और उन्होंने जो है बहुत सारे rich peasants ने 1932 में जब इसका second part लोंच हुआ civil disobedience movement को तो उसमें part लेने से मना कर दिया ठीक है ये तो थी दोस्तो rich peasants की बात या अमीर किसानों की बात अब बात करते हैं गरीब लोगों की या गरीब किसानों की तो दोस्तो गरीब किसान क्या करते थे उनकी रोजी रोटी चलती थी लैंडलोड के खेतों में तो लैंडलोड के खेतों में ये गरीब किसान जो है अपना काम करते थे तो इसके बदले में वो रेंट भी दिया करते थे ठीक है तो अब क्या हुआ कि फसल तो खराब हो गई तो पैसे तो आएं नहीं, तो रेंट कैसे दें, तो लैंडलोड जो थे, वो किराया नहीं कम कर रहे थे, तो यह जो गरीब लोग थे, यह चाहते थे बिलकुल अब तो हमें किराया देना हैं नहीं, तो छिविल डिशोबिडियन्स मूवऩमेंट जब फर्स्ट फेज आया तो इन्होंने कम किराय की नहीं इन्होंने तो सिधा सिधा बोल दिया कि अभी किराया नहीं देंगे लैंडलोड को इतना भुकमरी की सिच्वेशन आ रहे हमारे पास खाने को रोटी नहीं है तो किराया का से दें हम किराया नहीं देंगे तो पहली बात तो कि उन्होंने लैंडलो के फायदे की बात होती थी अब जब Congress थी दोस्तों तो इनको पैसे इनको financially support कोन कर रहा था अमीर लोग रिच पीजन्स जो ते इनको support कर रहे थे तो Congress जो थी एक यह एक दूसरे को support कर रहे थे तो दोस्तों Congress जो थी इन poor people की यह जो demand थी कि लैंडलोड को किराया नहीं दिया जाए उसके campaign का पूला करने का या समर्थन देने का Congress का कोई इरादा नहीं था तो इससे क्या हुआ दोस्तों कि Congress की और poor peasants की जो बीच में relationships थी वह खराब होनी शुरू हो गई अब यह थी दुंद कमाई की अब यह बहुत अमीर हो गए थे तो अब क्या हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वर खतम हो गया और colonial policies आ गई इंडिया में colonial राज था शासन था तो colonial policies आ गई अब जो colonial policies आई तो यानि बाहर से जो समान था वो इंडिया में इंपोर्ट होता था तो इंडिया में जो समान बनता था उसकी demand बहुत जादा कम हो गई थी ठीक है तो होता क्या था कि इन लोगों को बहुत जादा नुक्सान होता था तो यह क्या करते थे कि यह नहीं खुश थे ब्रिटिश की पॉलिसी से जो की इनके बिजनेस एक्टिविटीज को रिस्ट्रिक्ट करती थी दूसरी बात यह प्रोटेक्शन चाहते थे कि फोरें गुड्स का जो इंपोर्ट हो वो लिमिटेड मात्रा में हो ताकि हम अपने इंडिया में बने हुए समान को भी पाएं लेकिन अंग्रेज ऐसा नहीं करते थे तो इन्होंने क्या किया यह है दोस्तों जीडी बिरला और यह है पुर्शोत्तम दास यह दोनों अपने टाइम पे बहुत बड़े इंडस्ट्रियल इस्ट थे तो इन्होंने क्या किया दो में चीजों की स्थापना की पहला थ इन्होंने बड़े बड़े इंडस्ट्रियल इसको साथ में ले लिया जब गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मुव्मेंट पार्ट वन लौंच किया दोस्तों तो बहुत खुश हुए यह लोग और बाकी इंडस्ट्रियलिस्ट और इन्होंने खूब भर-भर के इस पैसा दिया तो अब क्या हुआ कि इन्होंने यह सोचे कि सेल और बाय करना Important Goods को अब बैन हो जाएगा यानि कि बाहर ज़्यादा उदास हुए लिराश हुए और दूसरी बात की जब roundtable conference भी हुई थी तो उसमें जब कोई outcome नहीं निकला था तो civil disobedient movement के जो second phase था इसको लेके ये लोग बहुत ज़्यादा शक करते थे तो इन्होंने भी जी भरके support नहीं दिया अगर मैं बात करो दोस्तो इंडेस्ट्रियल workers की तो Congress को जो था ऐसा माना जाता था दोस्तों की अमीरों को ये बहुत favor करती है क्योंकि अमीर जो है financial support देते हैं और गरीब को favor नहीं करती है क्योंकि गरीबों के पास पैसा नहीं होता कि वो Congress को support कर पाए तो इंडेस्ट्रियल workers में और गरीब किसानों में यह भावना थी तो गरीब किसान गरीब जो industrial workers थे इन्होंने civil disobedience movement में participate ही नहीं किया बहुत बड़े नंबर पे बहुत कम लोगों ने participate किया अगर मैं सिर्फ नागपुर की बात करूँ तो वहीं पर ही लोगों ने participate किया था अधरवाइस पूरे इंडिया में participate नहीं किया क्यों क्योंकि यह लोग मानते थे कि कॉंग्रेस जो है वो अमीरों की पार्टी है वो गरीबों का सायोग नहीं करेगी और यदि मैं बात करूँ दोस्तों विमन के participation की तो civil disobedience movement यानी पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में ही और तो ने बढ़ चड़के हिस्सा लिया एज यू कैन सी इन बोट दे पिक्चर तो लार्ज केल पार्टिसिपेशन था जब गांधी जी का सॉल्ट मार्च चलता था ना दोस्तों तो तब यह वुमें जो है इकठा होके आती थी और गांधी जी की बातों को सुनने के लिए जमन हो जाती थी तो इन्हो तो थी कुछ civil disobedience movement की कुछ बढ़ाया और true की कुछ कमिया अब अगर और कमियों को देखते हैं तो जो सबसे अच्छी चीज जो कमियों में निकलके आई वो यह थी दोस्तों की जो untouchables थे यानि के जो उनको अच्छूत माने जाता था उन्होंने बहुत कम participate किया again Congress की जो image थ बेड़कर जिन्होंने बोला कि untouchables का हम बढ़ावा देंगे और इनके लिए हमें separate electorate चाहिए तो ब्यार अमबेड़कर की डिमांड को पूरा करने के लिए जो था पूना पैक्ट होता है गांधी जी और अमबेड़कर के विच में उरका बोता है 1932 में अब अगर मैं इसके result की बात करूँ कि पूना पैक्ट का क्या result निकल के आता है दोस्तो तो result ये निकल के आता है कि finally जो schedule cast थी जिसको अनुसूचित जाती भी बोला जाता है उनको provincial और central legislative council में seats reserve मिल गई पहले इनको council में seat नहीं मिलती थी लेकिन अब इनको seat मिलने शुरू हो गई और ये किसका result खा पूना पैक्ट ओफ 1932 का और ये कब किस-किस के बीच में हुआ था बियारंबेडकर और गांधी जी के बीच में हुआ था ठीके अगे अगर मैं बात करूं दोस्तो तो इसकी limitations में एक और बात ये आती है कि Muslim League जो थी अब वो भी अपनी demand करने लगी Muslims को ये लगता था दोस्तो की जो Congress है ना ये हिंदू महसभा और हिंदू बाहुले सभाओ की जादा बाते सुनती है और Muslims की ये Congress बाते नहीं सुनती है या कम बाते सुनती है अगें Congress की जो image थी वो बहुत बड़ा रोडा अठका रही थी इंडिपेंडेंस में तो अब इनके मन में ये सवाल उठने लगा था दोस्तो की जब अगर इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया तो फिर आके जो councils बनेंगी तो उसमें representation जो होगा वो किसका जादा होगा यानि कौन represent करेगा दूसरी बात जो मुहमद अली जिन्ना थे जो Muslim League के बहुत important member भी रहे हैं तो मुहमद अली जिन्ना ने डिमांड की कि जो भी reserves हां उन्होंने क्या डिमांड की कि जितनी population Muslims की है उसके अनुपात में जो है आप Central और State legislative में Muslims को seat देंगे तो उन्होंने कहा कि बेंगोल और प्रंजाब प्रोविंस में क्योंकि mostly Muslim है तो इन प्रोविंस में जो भी आगे इन future अगर CM बनेगा तो वो Muslim ही बनेगा क्योंकि यहां पे जो है Muslims की संख्या बहुत जादा है और इस समय पे बेंगोल पता है दोस्तों कितना था पूरा आपका असाम से लेके पूरा आपका बांगलादेश यह पूरा कंप्राइज करके पूरा नौर्थिस्ट आपका बेंगोल का हिस्सा माना जाता था तो मुहमद अली जिन्ना क्या चाहते थे मुहमद अली जिन्ना चाहते थे कि Muslims की जितनी population है उसके according उनको legislative council में seats दी जाए ठीक है तो जिसको जिस की जा रही थी कि समझोता होता रहें लेकिन 1928 में क्या होता है दोस्तों MR जैकर नाम का एक व्यक्ति होता है जो हिंदू महासभा का सदस्या होता है वो strongly मना करता है कि हम आपको एक भी seat नहीं देंगे उसके एक स्टेटमेंट से क्या होता है दोस्तों कि मुहमद अली जिन्न और मुस्लिम लीग जो है वो अपने स्टेंड से बिलकुल अलग हट जाती है और अब वो डिमांड करती है कि हमें पूरा का पूरा एक मुस्लिम देश चाहिए ठीक है तो यह जो MR जैकर है इन्होंने पूरे के पूरे करे कराये पे पानी फेर दिया तो अब अगर बात करू दोस्तों की इतना अगर होने लगा था डिफ्रेंसिस आने लगेते हिंदू और मुस्लिम में और इनको अलग देश चाहिए था तो ऐसे में इन दोनों ने एक साथ मिलके कल्लेक्टिव बिलोंगीन के साथ पूरे इंडिया के लिए स्ट्रगल करने को यह क्यों राज हो गए तो ऐसी क्या सिट्वेशन डवलप की गई कि जिससे हिंदू और मुस्लिम एक छत के नीचे फिर से आने लगे तो सबसे पहली बात दोस्तों की बंकिम चंद्र चटोपाध्याय ने भारत माता का पोड्रेट पेश किया किसका पोड्रेट पेश किया भारत माता का डूसरा वंदे मातरम को था हाइम ओफ मदर लेंड अब गीत बनाए गया तीसरी बात जो इंडियन फॉल्कलोर था जो फॉक ट्रेडिशन था इंडिया का वह डवल उसने क्या किया उसने ट्रेडिशनल कल्चल के महत वोको दर्शाया और लोगों में एक फीलिंग आई कि हम पहले कभी गुलाम थे नहीं और अब हमें गुलाम बनाया गया है तो हमें इस गुलामी से आजादी चाहिए ठीक है फिर क्या हुआ महात्मा गांधी जी ने इंडिया नेशनल फ्लैग का आइडिया दिया इंडिया नेशनल फ्लैग बनाया गया और महात्मा गांधी के इंडि बना लिया गया है तो हर चीज दोस्तों फोक हो चाहे भारत माता की पिक्चर हो चाहे वंद्य मात्राम हो हर चीज ने पूरा जी जान लगा दी के हिंदू और मुस्लिम को फिर से एक छत के नीचे एक छत्री के नीचे लाया जाए इससे इससे रिजल्ट क्या निकला दोस्तों इससे रिजल्ट यह निकला पहले तो आप यह देखिए दोस्तों कि यह है भारत माता सबसे पहले 1905 में इस तरीके से बनाई गई थी भारत माता लोगों के सामने इस तरीके का पोर्ट्रिट लाया गया था और उसके बाद जो था इस त जो उन्होंने आइडिया दिया था तो वह इस तरीके का था और बीच में चर्खा इसका क्या सिंबल था चर्खे को यूज करने का मतलब यह था कि हम व्यक्ति हम हिंदुस्तानी जो है अपना काम स्वैम करते हैं और हमें किसी मशीन की ज़रत नहीं है में यह था ठीक है अगर म में हम क्या निकाल सकते हैं जो भी एफर्स थे कि यंदियन गृपस को हिंट्व1 और य४। ग्लून को कोमन स्ट्रग तक सट शक्सेस्फुल रहें लेकिन इसके बाद क्या होता है दीरे धीरे तीरे लोगों के ृपरेंटár मतर्झसस उते हैं उनकी reg lays शिकायत होती है किसी किसी को हिंदू से किसी को मुस्लिम से किसी को उची कास्ट से किसी को लीजी कास्ट से बहुत सारे grievances होते हैं तो इसलिए colonial rules से आज़ादी का हर किसी के लिए आज दिन तक भी अलग ही मतलब था और फाइनली क्या हूआ within the movement unity थी वह कभी कभी तूट भी जाती थी तो इनको बहुत जादा स्ट्रगल करना पड़ता था अंग्रेजों के खिलाफ स्ट्रगल करना पड़ता था फिर यूनाइट करने के लिए भी लोगों को स्ट्रगल करना पड़ता था दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो जो इमर्ज हो रहा है था वो एक नेशन था जिसकी बहुत सारी आवाजे थी जो freedom चाहता था colonial rule से लेकिन demands सबकी एक नहीं थी बहुत सारी अलग-अलग demands थी इतने differences के बात दोस्तों क्या होता है कि जैसे ही colonial rule में सबकी अलग-अलग आवाजे उठनी शुरू हो जाती है तो गांदी जी launch करते हैं एक बहुत important movement known as quit India movement और इस movement में वो अपनी famous do or die speech देते हैं बहुत effort किया जाता है और finally क्या होता है दोस्तों कि अंग्रेज जो है भारत से चले जाते हैं अंग्रेज भारत छोड़ों का नारा दिया जाता है और अंग्रेज भारत छोड़ों के चले जाते हैं और result क्या होता है कि finally 1947 में इंडिया जो है अजाज हो जाता है so this is the end of our today's topic so thank you for your time guys and please subscribe to our channel and stay home, stay safe, God bless you all, Jai Hind